आज हम वितिय प्रबंद, Financial Management के अंत्रकत, Importance of Financial Management यहने वितिय प्रबंद का मेत्व, ते विचार करेंगे सभीवशाइक संस्थाओं में, जाए वो बड़ी हो है छोटी, वितिय प्रबंद का मेत्व, दिन परती दिन बढ़ता ही जा रहा है वर्तमान समय में, वितिय प्रबंद ने केवल को सक्थित करने तक ही सिमित है, बलकि यह संस्थाओं की सफलता के निदे दाड़ के लिए उत्तर दाई है क्योंकि इसके निर्णों का प्रबाब फरम के आकार लाब पड़ता यानि प्रोफिटिबिलिटी, विकास, ड्यूलोप्मेंट, जोखिम, रिस्क और जीवत देने पर पड़ता है इसके मैतों को निमन प्रकार अध्यन किया जा सकता है प्रियाप्ट कोश एक्तित करने में साइग, हैल्फोन इन एक्वाइरिंग सफिशेंट फ़ंट, वित्ये परबन, विवसाई की वित्याव सकताओं का अनुमान लगाने, अनुकुल्टिम पुझी नाचा त्यार करने, और इसके बाद उप्योक्त सादनों में वित्त एक्त प्रित करने में साइग, दूसरा कोशों का उचित उप्योक, प्रोपर इुट्लाइजेशन ओफ फंट्स, वित्ये परबन, कोशों का इस परकार से उप्योक करता है, कि इन से अधिक तमलाब प्राप्त किया जासे, इनके प्रियोक से प्राप्त लाबों की तुलना, इनके लागदों से की जाती है, इस परकार यह कोशों के अनुकल तम उप्योक को सुनिस्चित करता है, तीसरा रोकड का उचित परबन, प्रोपर कैस मनेजमेंट, वित्ये परबन, समय समय पर होने वाली रोकड की जरूरतों का निर्दान करता है, और इन आवसकताओं की पूरती के लिए रोकड का परबन करता है, कैस के उसकताकर समाल करे करने के लिए, लेंदानों का बुगतान करने के लिए, मजदूरी बिलों का बुगतान करने के लिए, और दिन परती दिन के वियों का बुगतान करने के लिए होती है, वित्ये परबन, यह सुनिस्चित करता है, कि ना तो रोकड की कमी पड़े और ना यह फाल्तू हो या बेकार पड़ा रहे हैं जिससे फिजुल में इंटरेस्ट लगेगा तो इस्ता ही विशा की जाती है कि यह इसका उपयोग ठीक से हो सके चोथा लाबों का उचित उपयोग प्रोपर यूज ओफ प्रोफिट्स संस्था के विश्तार और विवे दिकरण के लिए लाबों का विवे पूरुन उपयोग अनिवारी है यद भी लाबों का संस्ता में ही पुनर विनियोग करना वीत का सबसे उत्तम स्रोत है परन्तु ये अंसदारियों के इत्वों से मेल नहीं खाता अंसदारी चातने हैं कि लाबों का एक बड़ा बाद लाबाद के रुप में बाट किया जाए वित्य प्रबंद एक उचित लावांसनिति का निर्मान करता है और लावांसनित लावों के उनर विनियोग के पीछ संतुन पनाय रखता है संपदा को अधिक्तम करना Maximization of Wealth वित्य प्रबंद ये सुनिशित करता है कि विनियोग निर्ने विच संबंदी निर्ने प्रकार लिये जाएं कि संस्ता की संपदा अधिक तम हो जाएं कोई भी वित्य किरिया को या किसी भी वित्य किरिया को जो संपदा का निर्मान करती है स्विक्रत की जाती है और जो संपदा का निर्मान नहीं करती उसको आई स्विकार करती जाता है अंसदारियों के लिए उप्योपी, यूजफुल फोर सेर ओल्डर्स, अंसदारी कंपनी के वास्तिक स्वामी होते हैं, परंतुनी की संख्या अधीक होने के कार्ड, और ये स्कैटर्ड होते हैं, यानि दूर दराज अलाकों में ही होते हैं, इससे ये संस्था के परबंद में पर्तेक रूस से भाग नहीं ले सकते हैं, इसलिए कंपनी का परबंद संचालक मंडल दौरा किया जाता है, ये किसी अंसदारी को वित्य परबंद का प्रियाप्त ग्यान है, तो वा कंपनी की लाग परदता और वित्य स्थिति का रहा है या नहीं अगर उसको इसको अभिश्रेशन करना आता है विद्य स्थिति का नियोक्ताओं के लिए उपयोगी यूजफुल और उजफुल फोर इन्वेस्टर्स यदि वे नियोक्ताओं को विद्य परबंद के सिद्धानतों का परियाप्त ज्यान हो तो वह निर्ने ले सकते हैं कि किसी कंपनी की पर्तिवूतियों का क्रेक किया जाए या नहीं यानि कौन सी पर्तिवूतियां क्रेक करनी है और कौन सी नहीं करनी तो अगर इस तरह का ज्यान है तो उन्हें दलालों की राये पर निर्बनेने की जुरूत नहीं पड़ेगी बैंकों वित्य शंस्थाओं आदी के लिए उप्योगी वित्य प्रबंद के सिद्धानतों का ज्ञान बैंकों और वित्य शंस्थाओं के लिए भी उप्योगी है क्योंकि बैंकों से कंपनी का वस्ता पड़ता रहता है उनसे लिंदिन करने रहने पड़ते हैं उनको कई बार और ड्राफ्टिंग की सुधाब देनी पड़ती है तो इस तरह कि अगर उनको अगर ज्ञान है तो यह उसके लिए बहुत उप्योगी होगा इससे उन्हें यह निर्लेने मेसायका मिलती है किसी संस्ता को रहने दिया जाए या नहीं इसलिए इन संस्ताओं में विट्ये विशेशकों की नियुक्ति की जाती है जो इनका अध्यन करते हैं विट्ये परबंद का के सम्द्ध में जो अध्यन करते हैं उनकी न्युक्ति की जाती है थैंक यू